अस्सलाम अलेकुम यहां left side पर उपर declarations पर गए और salary more than 50% के classic view वाले link को click किया तो यह interface open होगा यहां message आ रहा है select period यानि कि साल की return फाइल करनी है तो left side पर period के button पर click किया और यहां tax period में साल enter करके search button को click किया और यहां नीचे select पर click कर दिया यह page open होगा left side पर देखें तो यह tabs नज़र आएंगे अभी पहला tab employment का open है जिसमें salary की details डालनी है इस पहले खाने में अपनी साल की salary एंटर करते अगर इस salary में से कोई amount tax से exempt है जैसे medical वगेरा तो वो यहां एंटर करनी है अगर नहीं तो छोड़ दें कोई allowances basic pay के इलावा अलग से मिलते हैं तो यहां आएंगे और reimbursement होती है जैसे traveling की तो वो यहां एंटर करनी है complete करके calculate पर click कर दें आगे है other sources का tab Receipts deductions पे click करें यहां अगर बहबूत certificate या pension as benefit account से profit आ रहा है तो वो mention करना है इसी तरह कोई profit किसी account से या saving certificate से आ रहा हो तो वो यहां आगे है foreign sources और agriculture का tab अगर बाहर से कोई कमाई आई है तो वो यहां एंटर करेंगे लेकिन वो income होनी चाहिए अगर किसी ने पैसे remittance के जरिये भेजे हैं तो वो यहां नहीं आएंगे इसी तरह अगर जड़ाई आमदनी हो तो वो agricultural income में डाल देंगे अब आते हैं tax chargeable और payments के tab पर इसमें एक tab है tax reductions का यानि अगर आप teacher या researcher हैं तो आपको जो tax की चूट है वो एंटर करनी है अब आगे चलते हैं adjustable tax में यहां पूरे साल में जितना income tax दे चुके हैं वो फिल करना है salary में से जो tax कटा उसके लिए मैं जाता हूँ salary for corporate sector employees में इसी तरह जिस भी payment पर income tax की कटोती हुई है वो एंटर करनी है जैसे गारी के token पर तो वो एंटर करना है यहां private vehicle tax में plus के बटन को क्लिक किया गारी की detail एंटर की और जितना tax deduct हुआ वो इस खाने में डालना है खयाल रखें कि इसमें गारी का token tax नहीं उसके साथ receipt पे जितना income tax लिखा हुआ है वो एंटर करना है अभी आगे भी ऐसी amounts एंटर करनी है तो किसी भी वक्त save का बटन दबा कर अपनी entries को save कर लें भाई light भी जा सकती है फिर सब कुछ दुबारा न करना पड़ जाए फिल हाल तो मैं ठक गया हूँ ब्रेक लेते हैं और बाकी form फिल करते हैं return filing वीडियो के part 2 में तो फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद